हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे आईपीएल 2021 का जो 28वां मुकाबला Rajasthan Royals versus Sunrisers Hyderabad के बीच खेला जाएगा उसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीमों के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और जानेंगे यहाँ से कौन से प्लेयर आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग के लिए और ग्रैंड लीग के लिए। तो दोस्तों एक बार फिर से यहाँ पर आपको टीम बनाने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही होगी क्रेडिट मेंटेन करने में, क्योंकि दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर कुछ प्लेयर्स का क्रेडिट दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हाई है, तो उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले हम लोग पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे दोनों टीम्स के स्टैट्स के ऊपर, फिर जानेंगे यहाँ से दोस्तों स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की पूरी बेस्ट कॉम्बिनेशन टीम, वो भी पूरा क्रेडिट को मेंटेन करते हुए। तो वीडियो होने वाली है बहुत ही इंटरेस्टिंग। अब बात कर लेते हैं डायरेक्ट यहाँ पर एनालिसिस के ऊपर। तो अट्ठाईसवां मुकाबला है जो कि अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में खेला जाएगा। बात कर ले तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है दोस्तों यहाँ पर। और उसके बाद बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो दोस्तों अभी तक आईपीएल में यहाँ पर 73 मैचेस खेले गए हैं, उसमें जो टीम पहले बैटिंग की है चौंतीस बार जीती है और जो टीम सेकेंड डाउन बैटिंग की है और चेस की है दोस्तों थर्टी बार जीती है। एवरेज स्कोर की बात कर ले तो एक सौ सत्तर अस्सी के आसपास आपको यहाँ पर एवरेज स्कोर दिख जाएगा। हाईएस्ट स्कोर दिल्ली कैपिटल्स चार विकेट के नुकसान पर यहाँ पर दो सौ इकतीस रन बनाई है और लोएस्ट स्कोर भी दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स यहाँ पर छियासठ रन बनाई है। और स्कोरिंग पैटर्न की बात कर ले तो डेढ़ सौ के नीचे यहाँ पर इक्कीस बार स्कोर रहा है, एक सौ पचास और एक सौ सत्तर के बीच में इक्कीस बार और एक सौ सत्तर नब्बे के बीच में अठारह बार और एक सौ नब्बे के प्लस भी यहाँ पर स्कोर जा चुका है दोस्तों तेरह बार। तो ये तो हो गई अभी तक के जितने भी आईपीएल मैचेस खेले गए हैं उसकी पिच रिपोर्ट। अब बात कर लेते हैं दोस्तों लास्ट के जो पांच आईपीएल मैच खेले गए हैं इस ग्राउंड पर उसकी पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो लास्ट के जो पांच आईपीएल मैच खेले गए हैं जिसमें जो टीम पहले बैटिंग की है एक बार जीती है और जो टीम चेस की है दोस्तों चार बार जीती है। तो इसे देखकर आपको अंदाजा हो जाएगा कि जो भी टीम टॉस जीतेगी दोस्तों पहले यहाँ पर फील्डिंग करने का निर्णय लेगी, क्योंकि बाद में यहाँ पर चेस करना दोस्तों बहुत ही आसान है और बाद में बॉलिंग करना बहुत ही मुश्किल है। यहाँ पर एवरेज स्कोर की बात कर ले तो दोस्तों एक सौ सत्तर अस्सी के आसपास आपको एवरेज स्कोर दिख जाएगा। और अभी मैं एक चीज़ यहाँ पर आपको कंफर्म कर दूं, ये जो लास्ट के पांच मैचेस की रिपोर्ट है दोस्तों केवल एक मैच पुरानी है, क्योंकि जो अभी मुंबई और चेन्नई का मुकाबला हो रहा मैं उसी टाइम ये वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर ये मुकाबला खत्म होने के बाद आप लोग देख रहे हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में अभी पिच रिपोर्ट अपडेट कर दिया हूँ, तो आप जल्द से जल्द जाकर देख लीजिए। बात करें मुंबई और चेन्नई दोस्तों सात सात विकेट इसी ग्राउंड पर अभी हाल ही में जीत कर आ रही है इसी सीजन। अब बात कर लेते हैं दोस्तों दो मैच जो अभी खेला गया उसकी पूरी यहाँ पर पेस वर्सेस स्पिन लास्ट के दो मैच के रिकॉर्ड। तो फास्ट बॉलर को लास्ट के दो मैच में आठ विकेट मिली है दोस्तों, स्पिन बॉलर की बात करें तो पांच विकेट। तो यहाँ पर विकेट दोस्तों कम ही गिरते हैं क्योंकि बैटिंग फ्रेंडली पिच है। बात कर लेते हैं दोस्तों टीम बनाते समय आपको थोड़ा बहुत स्पिन बॉलर पर भी फोकस रखना है, फास्ट बॉलर पर तो फोकस रखना ही रखना है, लेकिन स्पिन बॉलर पर भी दोस्तों फोकस रखना है। बात कर लेते हैं तो उसके बाद हम लोग यहाँ पर दोनों टीमों के हेड टू हेड कंपैरिजन। तो इससे डिस्कस करने से पहले मैं कुछ बोलना चाहूँगा, जितने भी भाई लोग दोस्तों हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि आपको जितनी भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले जाए। और आपको पता है कि जितने भी आईपीएल के मैच है दोस्तों सारे मैच में मैं दो वीडियो बनाता हूं। ये जो वीडियो देख रहे हैं दोस्तों एनालिसिस वाली वीडियो है और एक मैच से पहले मैं वीडियो अपलोड करता हूँ जिसमें छः ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन बताता हूँ। तो आप लोग दोस्तों सपोर्ट दिखाइए, ज़्यादा कुछ नहीं। अगर आपको हमारी एनालिसिस अच्छी लग रही हो तो एक लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, बस उतना ही मैं आप लोग से चाहता हूँ। बात कर ले तो यहाँ पर आपको कांटे की टक्कर देखने को मिलेगी। तेरह मैच खेले गए हैं दोस्तों राजस्थान और हैदराबाद के बीच।
जिसमें से राजस्थान की बात करें तो छह बार जीता और हैदराबाद सात बार। लाओ 2020 के सीजन की बात करें तो एक मैच राजस्थान जीता, एक मैच हैदराबाद, और 2019 के सीजन की बात करें तो एक मैच हैदराबाद और एक मैच राजस्थान जीता है। तो आपको यहाँ पर कांटे की टक्कर देखने को मिलेगी और आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीतेगी, आप कमेंट करके बताइए। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों टीमों के बीच जो 2020 में मुकाबला दो खेला गया था उसकी पूरी यहाँ पर स्टैट्स के ऊपर। तो आप लोग इसे देखकर अंदाज़ा लगा लीजिएगा कि कौन सा प्लेयर एक दूसरे की टीम के खिलाफ शानदार परफॉर्मेंस करता है। तो सबसे पहले बात करते हैं राजस्थान की तरफ से। तो यहाँ पर बेन स्टोक्स दोस्तों अभी अवेलेबल नहीं है तो इनको इग्नोर करते हैं, और स्टीवन स्मिथ अभी दिल्ली में चल गए हैं तो इनको भी इग्नोर करते हैं, और रॉबिन उथप्पा दोस्तों अभी चेन्नई में चले गए हैं तो इनको भी इग्नोर करते हैं। बटलर की बात करें तो बटलर का आप लोग देख सकते हैं इनका रिकॉर्ड्स दोस्तों कुछ खास है नहीं हैदराबाद के खिलाफ। एक मैच में 16 रन बनाए हैं, दूसरे मैच में 9 रन। संजू सैमसन इस मैच के लिए आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे क्योंकि पिछले मैच में भी अच्छे फॉर्म में दिखे थे और इनका दोस्तों हैदराबाद के खिलाफ शानदार रिकॉर्ड्स रहा है। एक मैच में छत्तीस रन और एक मैच में दोस्तों छब्बीस रन। रियांक पराग की बात करें तो ये आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे और राहुल तेवतिया दोनों दोनों दोस्तों नीचे बैटिंग करने आते हैं और ये दोनों आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। इनका रिकॉर्ड्स दोस्तों अच्छा रहा है हैदराबाद के खिलाफ। बात करें अब हैदराबाद की तरफ से तो आपको पता है दोस्तों हैदराबाद की केवल टॉप ऑर्डर पर आपको ज़्यादा फोकस रखना है क्योंकि दोस्तों David Warner, Jonny Bairstow, Kane Williamson और मनीष पांडे वही दोनों मतलब चारों टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स पर पूरी हैदराबाद के मतलब टीम डिपेंड रहती है। तो डेविड वार्नर का भी रिकॉर्ड्स अच्छा है दोस्तों, मनीष पांडे का तो बहुत ही खतरनाक रिकॉर्ड है। देख ही सकते हैं कि एक मैच में चौवन रन और दूसरे मैच में एटी थ्री रन नाबाद, और पिछले मैच में भी दोस्तों मनीष पांडे बहुत ही शानदार बैटिंग करके आ रहे हैं। तो यहाँ से David Warner, Jonny Bairstow, Manish Pandey आपको तीनों पर ज़्यादा फोकस रखना है। जॉनी बेयरस्टो को आप ड्रॉप करना चाहते हैं तो ड्रॉप कर सकते हैं ग्रैंड लीग में क्योंकि इनका कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं दोस्तों राजस्थान के खिलाफ। एक मैच में सोलह रन और एक मैच में दस रन बनाए हैं। और विजय शंकर भी दोस्तों एक मैच खेले थे पिछले सीजन, इनका भी रिकॉर्ड्स देख सकते हैं बहुत ही शानदार है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से। तो राजस्थान की तरफ से बॉलिंग सेक्शन में कोई भी खास यहाँ पर है नहीं, केवल एक जोफ्रा आर्चर है जो कि इस सीजन तो खेल नहीं रहे हैं। इधर से बात करें तो राशिद खान आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, खलील अहमद और विजय शंकर। विजय शंकर तो दोस्तों थोड़े रिस्की ऑप्शन हो जाएंगे स्मॉल लीग के लिए, लेकिन राशिद खान और खलील अहमद को तो आपको ड्रॉप बिल्कुल भी नहीं करना है। बात कर लेते हैं रिसेंट फॉर्म। तो लास्ट के पांच मैचेस की बात करें तो राजस्थान दोस्तों पांच मैच में दो मैच जीत कर आ रहा है और तीन मैच हार कर आ रहा है। और वहीं हैदराबाद की बात करें तो दोस्तों लास्ट के यहाँ पर पांच मैचेस में केवल एक मैच जीता है दोस्तों और एक मैच ड्रॉ हुआ था दिल्ली के खिलाफ, वो भी दोस्तों हार कर ही आ रहा है। तो यहाँ पर इसे देखकर तो लग ही रहा कि राजस्थान का पगड़ा थोड़ा सा भारी है क्योंकि हैदराबाद की बात करें तो लास्ट के पांच मैचेस में केवल एक ही मैच जीत कर आ रहा है। टॉप प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों इस ग्राउंड के ऊपर दिल्ली में तो Manish Pandey, David Warner, Jos Buttler और केन विलियमसन आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे इस मैच के लिए, क्योंकि इनका रिकॉर्ड दोस्तों दिल्ली के इस ग्राउंड पर बहुत ही शानदार है। और पिछले मैच में तो दोस्तों मनीष पांडे बहुत ही मतलब धुआंधार बैटिंग करके आ रहे हैं। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो राशिद खान, क्रिस मॉरिस, श्रेयस गोपाल और मुस्तफिजुर रहमान इस मैच के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे क्योंकि इनका दोस्तों इस ग्राउंड के मतलब अच्छा रिकॉर्ड है इस ग्राउंड पर। बात करें राजस्थान रॉयल्स की क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन, तो पिछले मैच में जयदेव उनादकट को खिलाया गया था, तो हो सके दोस्तों जयदेव उनादकट की जगह श्रेयस गोपाल को खिलाया जाए क्योंकि पिछले मैच में जयदेव उनादकट थोड़े महंगे साबित हो गए थे।
Jos Buttler Yashasvi Jaiswal opening करते हुए दिख जाएंगे। दोनों दोस्तों पिछले मैच में अच्छे फॉर्म में दिखे थे। संजू सैमसन भी अच्छे फॉर्म में दिखे थे दोस्तों, पिछला मैच राजस्थान जीत जाती। केवल दोस्तों इनके जो बॉलिंग लाइनअप है दोस्तों राजस्थान का थोड़ा सा वीक पड़ जा रहा है जोफ्रा आर्चर के ना होने के कारण। बैटिंग से बात करें तो आपको इधर भी टॉप ऑर्डर पर ज़्यादा फोकस रखना है। आप शिवम दुबे को ले सकते हैं, ये ऑलराउंडर सेक्शन में है क्रेडिट मेंटेन करने के लिए, क्योंकि दोस्तों बैटिंग करने चौथे नंबर पर आए थे पिछले मैच में और अच्छे फॉर्म में दिख रहे थे। बाकी प्लेइंग इलेवन सेम रहेगी दोस्तों, कुछ भी चेंजेस होता है तो मैं आपको टेलीग्राम पर सबसे पहले अपडेट करूंगा। जो लोग दोस्तों डाउनलोड नहीं किए है टेलीग्राम डाउनलोड कर लीजिए और लिंक डिस्क्रिप्शन में जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम पर। और वहां पर दोस्तों जो दूसरा मैच खेला जाएगा उसकी भी मैंने वहां पर वीडियो बना दी है एनालिसिस वाली, वो भी आप देख लीजिए, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में है। बात कर लेते हैं दोस्तों अब राजस्थान जो अभी इस सीजन छः मुकाबला खेल कर आ रहा उसकी पूरी प्लेयर परफॉर्मेंस के ऊपर जो ये करंट परफॉर्मेंस है, छः मैच अभी खेला है राजस्थान, तो इसे देखकर जान जाइएगा कि कौन सा प्लेयर इस सीजन अच्छे फॉर्म में है। जॉस बटलर की बात करें तो एक मैच चल रहे हैं, फिर दो मैच में नहीं चल रहे हैं, फिर एक मैच में चल रहे हैं। तो जॉस बटलर पिछले मैच में चले थे, 41 रन बनाए थे। तो दोस्तों इस मैच में आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि इनका कुछ खास रिकॉर्ड्स है नहीं हैदराबाद के खिलाफ। यशस्वी जायसवाल आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, क्रेडिट भी मेंटेन हो जाएगा। संजू सैमसन को तो आपको ड्रॉप बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि लास्ट के कुछ मैचेस में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किए हैं। और यहाँ से बात करें तो शिवम दुबे को, क्योंकि ये ऑलराउंडर सेक्शन में है और बैटिंग करने दोस्तों पहले आते हैं, चार चौथे नंबर पर आ जाते हैं और बॉलिंग भी करते हैं, तो आपको इनको ड्रॉप नहीं करना है। आप ड्रॉप करना चाहते हैं तो जॉस बटलर को कर सकते हैं इस मैच के लिए क्रेडिट मेंटेन करने के लिए। तो अभी हम लोग दोस्तों पूरा टीम डिस्कस करेंगे, आप वीडियो के साथ बने रहिए। और आप लोग के लिए दोस्तों गिवे भी लाया हूँ, तो आप गिवे के लिए भी थोड़ा बहुत इंतजार कर लीजिए। बात करें बॉलिंग सेक्शन से तो बॉलिंग सेक्शन से क्रिस मॉरिस छह मैच में ग्यारह विकेट लिए हैं और चेतन सकरिया, तो केवल दो प्लेयर पर आपको बॉलिंग सेक्शन पर ज़्यादा फोकस रखना है। स्मॉल लीग में क्रिस मॉरिस और एक चेतन सकरिया। बात करें तो श्रेयस गोपाल अगर खेलते हैं तो आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिए, मुस्तफिजुर रहमान को भी आप ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिए क्योंकि स्मॉल लीग में ये लोग थोड़े रिस्की ऑप्शन हो जाएंगे। बात कर लेते हैं उसके बाद हैदराबाद की क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन। तो हैदराबाद की तरफ से हो सके दोस्तों केदार जाधव की जगह अब्दुल समद को खिलाया जाए, लेकिन बहुत ही कम चांस है क्योंकि केदार जाधव पिछले मैच में 300 का स्ट्राइक रेट से रन बनाए थे, चार बॉल में दोस्तों पता नहीं कितने ग्यारह या बारह रन ठोक दिए थे। तो हो सके केदार जाधव को ही खिलाया जाएगा। और आपको पता है जो हैदराबाद का टॉप ऑर्डर है बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, तो आपको इधर टॉप ऑर्डर पर ही ज़्यादा फोकस रखना है। कोशिश ये कर लीजिएगा दोस्तों चारों का चारों टॉप ऑर्डर को आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में रख लीजिएगा। बात करें दोस्तों अब चार मैच मतलब जो छः मैच खेल कर आ रही है हैदराबाद की टीम इस सीजन, उसकी पूरी प्लेयर परफॉर्मेंस के ऊपर, तो डेविड वार्नर दोस्तों स्टार्टिंग के तीन मैच में दोस्तों जो खेले थे अच्छे परफॉर्मेंस में थे, लेकिन बात कर लेते दोस्तों उसके बाद इनका परफॉर्मेंस। दोस्तों बात करें बैटिंग सेक्शन से तो डेविड वार्नर दोस्तों स्टार्टिंग के कुछ मैचेस में अच्छे फॉर्म में थे, फिर दोस्तों एक मैच में इनका फॉर्म खराब हो गया हो गया था, छः रन बनाए थे, लेकिन पिछले मैच में इसी ग्राउंड पर दोस्तों दिल्ली में इनका फॉर्म बहुत ही शानदार रहा तो 57 रन बनाए। जॉनी बेयरस्टो दोस्तों स्टार्टिंग से ही अच्छे फॉर्म में ये भी है, लेकिन पिछले मैच में केवल सात रन बनाए। तो इस मैच के लिए जॉनी बेयरस्टो आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, कैप्टन जरूर बनाइएगा स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम में। केन विलियमसन दोस्तों चौथे नंबर पर बैटिंग करने आएंगे तो स्मॉल लीग की टीम में आप लोग इनको ड्रॉप भी कर सकते हैं। मनीष पांडे को बिल्कुल नहीं ड्रॉप कीजिएगा दोस्तों क्योंकि इनका राजस्थान के खिलाफ भी बहुत ही शानदार फॉर्म है।
बात कर लेते हैं बॉलिंग सेक्शन से, तो इधर से आपको कोई भी ऐसा बॉलर नहीं दिखेगा दोस्तों जो कंसिस्टेंट हर मैच में विकेट ले रहा है, केवल राशिद खान को छुड़ाकर। राशिद खान दोस्तों पिछले मैच में तो दोस्तों स्टार्टिंग में विकेट नहीं ले रहे थे, लेकिन लास्ट के ओवरों में ये दोस्तों तीन विकेट चटका दिए थे दो ओवर में ही, तो ये आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। नौ विकेट ले चुके हैं अभी तक छः मैचेस में। बात करें तो खलील अहमद आप लोग इनको ले सकते हैं क्योंकि इनका राजस्थान के खिलाफ शानदार परफॉर्मेंस है। जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर बताया कि खलील अहमद का देख सकते हैं कि एक मैच खेले थे जिसमें दो विकेट लिए थे, तो आप खलील अहमद को ले सकते हैं अपनी स्मॉल लीग की टीम में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर की प्लेयर्स के ऊपर। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं राजस्थान की तरफ से कौन से प्लेयर आप लोग के लिए इस मैच के लिए बेस्ट रहेंगे। तो Sanju Samson, Jos Buttler, Yashasvi Jaiswal, Chris Morris और चेतन सकरिया। बात करें तो संजू सैमसन, जॉस बटलर और यशस्वी जायसवाल ये तीनों ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि लाइन से बैटिंग करने आएंगे और पिछले मैच में इसी ग्राउंड पर दोस्तों बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किए थे। भले ही दोस्तों राजस्थान पिछले मैच हार करा रही है, वो दोस्तों बॉलिंग के कारण हार करा रही है, क्योंकि ये लोग तो मतलब एक सौ सत्तर बहत्तर रन टारगेट दिए ही थे अच्छे, लेकिन बॉलिंग सेक्शन से ये इन, मतलब इनके बॉलर कुछ खास परफॉर्मेंस कर नहीं पाए। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो आप लोग यहाँ से चेतन को ट्राई कर सकते हैं और ऑलराउंडर सेक्शन से क्रिस मॉरिस आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे इस मैच के लिए। हैदराबाद की बात करें तो इधर ही टॉप ऑर्डर पर ज़्यादा फोकस रखना है, David Warner, Jonny Bairstow, Manish Pandey, Kane Williamson और बॉलिंग सेक्शन से राशिद खान। क्योंकि बात करें तो आपको पता ही है कि हैदराबाद का जो टॉप ऑर्डर है दोस्तों पूरे आईपीएल जितने भी टीम है सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि यहाँ से तीन ओवरसीज प्लेयर्स है, जॉनी बेयरस्टो, डेविड वार्नर और केन विलियमसन, और चारों के चारों बहुत ही शानदार फॉर्म में है। तो आपको केवल टॉप ऑर्डर पर ज़्यादा फोकस रखना है हैदराबाद की। तो ये तो होगी दोस्तों पूरी डिटेल एनालिसिस। तो दोस्तों उसके बाद अब हम लोग बात कर लेते हैं टीम्स के ऊपर। तो यहाँ पर मैं आपको दो कॉम्बिनेशन के साथ स्मॉल लीग की टीम बताऊंगा, क्योंकि आपको भी पता है कि क्रेडिट मेंटेन करने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है टीम बनाते समय। तो यहाँ पर मैं दो कॉम्बिनेशन के साथ टीम बताऊंगा स्मॉल लीग की, फिर ग्रैंड लीग की टीम बात करेंगे। तो जो लोग भी अभी तक हमारी वीडियो देख रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इतना मेहनत के लिए, इतना मेहनत से दोस्तों मैं आप लोग के एनालिसिस लाता हूँ। और Telegram Channel पर ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और ग्रैंड लीग की टीम्स वाले वीडियो जरूर देखिएगा, वो आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदा करेगा। बात करें पहले ही स्मॉल लीग की टीम के ऊपर, तो विकेट कीपर सेक्शन में देखिएगा कि यहाँ पर तीनों को तीनों बेस्ट विकेट कीपर आपको देखने को मिल जाएंगे। बात करें तो जॉनी बेयरस्टो भले ही पिछले मैच में अच्छे फॉर्म में नहीं थे, लेकिन स्टार्टिंग से ही अच्छे फॉर्म में है। जॉस बटलर और संजू सैमसन पिछले मैच में इसी ग्राउंड पर अच्छे फॉर्म में थे। तो यहाँ से मैं जो मेरी पहली स्मॉल लीग की टीम रहेगी उसमें मैं बिल्कुल भी रिस्क नहीं लूंगा। यहाँ से मैं जॉस बटलर और यहाँ से जॉनी बेयरस्टो और संजू सैमसन तीनों को लूंगा। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो मैंने डेविड वार्नर को लिया है, मनीष पांडे को और नीचे से यशस्वी जायसवाल को लिया है। यशस्वी जायसवाल आप लोग के लिए इस मैच के लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि इनका आठ का क्रेडिट है दोस्तों, क्रेडिट भी आप लोग का मेंटेन हो जाएगा और एक आपको अच्छे ओपनर भी मिल जाएंगे जो कि पिछले मैच में अच्छे फॉर्म में थे। बात करें तो यहाँ से मैं केन विलियमसन को इग्नोर कर रहा हूँ, क्योंकि बात करें तो केन विलियमसन पहले बैटिंग करने मनीष पांडे आएंगे, उसके बाद फिर केन विलियमसन आएंगे, तो केन विलियमसन का कम ही चांस है। अगर इनको आपको पता है कि टॉप ऑर्डर बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, तो स्मॉल लीग में आपको बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है। पहले जो मेरी स्मॉल लीग की टीम रहेगी उसमें मैं केन विलियमसन को नहीं लूंगा, और जो दूसरी मेरी स्मॉल लीग की टीम रहेगी उसमें मैंने केन विलियमसन को भी लिया है, तो वो वाली भी टीम अभी मैं आपको बता रहा हूँ। फिलहाल तो मैं यहाँ से तीन बैट्समैन के साथ जा रहा हूँ, डेविड वार्नर, मनीष पांडे और यशस्वी जायसवाल। ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने केवल एक ऑलराउंडर क्रिस मॉरिस को लिया है, जो कि आप लोग को स्टार्टिंग से अच्छे पॉइंट्स दिला रहे हैं और इनका क्रेडिट दोस्तों 9.5 का है। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो राशिद खान को मुझे ड्रॉप बिल्कुल नहीं करना था, क्योंकि इसी ग्राउंड पर पिछले मैच में तीन विकेट चटका कर आ रहे हैं। और यहाँ से मैंने चेतन सकरिया को लिया, सिद्धार्थ कौल को मैंने लिया और खलील अहमद को लिया है। खलील अहमद तो दोस्तों मेरे हिसाब से बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि इनका रिकॉर्ड्स राजस्थान के खिलाफ शानदार है और क्रेडिट भी दोस्तों कम है। बात करें तो सिद्धार्थ कौल पर मैं थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूं, क्योंकि बात करें तो ये आठ क्रेडिट में और भी कोई मुझे यहाँ पर ऑप्शन नहीं मिल रहा था कोई अच्छे प्लेयर्स का, तो आप चाहते हैं तो केदार जाधव को ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से सिद्धार्थ कौल बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। दो मैच खेले हैं दोस्तों, तीन मैच खेले हैं, दो मैच में अच्छा पॉइंट दिलाए हैं, लेकिन पिछले मैच में कुछ खास इन्होंने किया नहीं है। तो <clears throat> आप मेरी जो पहली टीम है इसमें केवल मैंने सिद्धार्थ कौल पर ही थोड़ा सा रिस्क लिया है। बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन के ऊपर, तो कैप्टन मैं बनाऊंगा यहाँ से जॉनी बेयरस्टो को, वाइस कैप्टन दोस्तों यहाँ से मैं बनाऊंगा संजू सैमसन को, या हाँ संजू सैमसन को, क्योंकि बात करें तो जॉनी बेयरस्टो स्टार्टिंग से अच्छे फॉर्म में थे, भले ही पिछला मैच में केवल सात रन बनाए, लेकिन स्टार्टिंग से अच्छे फॉर्म में आप पॉइंट्स देख सकते हैं, 358 पॉइंट दिए हैं। और वाइस कैप्टन मैं संजू सैमसन को बनाऊंगा। अगर राजस्थान की टीम टॉस जीत जाती है तो आप यहाँ से, तो क्योंकि दोस्तों आपको भी पता है कि यहाँ पर जो भी टीम चेस करेगी उसका बहुत ही ज़्यादा फेवर रहेगा, तो अगर राजस्थान की टीम टॉस जीत जाती है तो आप यहाँ संजू सैमसन को कैप्टन बना दीजिए। अगर हैदराबाद की टीम टॉस जीतेगी तो आप यहाँ से जॉनी बेयरस्टो को कैप्टन बना दीजिए। तो ये मेरी पहली टीम कॉम्बिनेशन रहेगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों प्रीव्यू के ऊपर। तो दोस्तों ये मेरी पहली स्मॉल लीग की टीम की प्रीव्यू है जो मैंने आपको बताया। कैप्टन में रहेंगे जॉनी बेयरस्टो और संजू सैमसन वाइस कैप्टन। तीन विकेट कीपर को मैंने लिया है, तीन बैट्समैन को लिया है। और बात कर ले तो यहाँ से मैंने तीन, यहाँ से मैंने चार बॉलर को लिया है। और हाँ दोस्तों यहाँ से मैंने चार बॉलर को लिया है, जिसमें से तीन बॉलर मेरे रहेंगे यहाँ से हैदराबाद की तरफ से और एक बॉलर मैंने चेतन को लिया है। तो ये मेरी पहली स्मॉल लीग की टीम है जो कि अभी मैंने आपको बताया। बात कर लेते हैं दूसरी स्मॉल लीग की टीम। तो यहाँ से मैंने ये जो मेरी दूसरी स्मॉल लीग की टीम है, यहाँ से मैंने केन विलियमसन को अपनी टीम में ऐड किया है। तो किन कौन से प्लेयर को मैंने ड्रॉप किया है, तो दोस्तों यहाँ से मैंने ड्रॉप किया है ये जॉस बटलर को, क्योंकि इनका रिकॉर्ड्स दोस्तों हैदराबाद के खिलाफ कुछ खास है नहीं, अभी मैंने आपको एनालिसिस में बताया। और मैंने चार टॉप ऑर्डर के चारों के चारों प्लेयर्स हैदराबाद की तरफ से ले लिया है। बात करें तो दोस्तों यहाँ से मैंने एक मतलब शिवम दुबे को ऐड किया है अपनी दूसरी स्मॉल लीग की टीम में, क्योंकि दोस्तों शिवम दुबे आपको भी पता है कि चौथे नंबर पर आएंगे बैटिंग करने। तो इधर से मैंने लाइन से जो बैटिंग करने आएंगे संजू सैमसन या यशस्वी जायसवाल और शिवम दुबे, उनको ले लिया है। और इधर से मैंने चारों के चारों बैट्समैन को लिया है। ऑलराउंडर मिलाकर मैंने तीन बॉलर लिया है दोस्तों यहाँ से राजस्थान की तरफ से, और खलील अहमद और राशिद खान दो बॉलर यहाँ पर हैदराबाद की तरफ से लिया है। कैप्टन मैंने जॉनी बेयरस्टो और संजू सैमसन सेम ही रहेंगे, क्योंकि अगर यहाँ से आप बनाना चाहते हैं तो जैसे टॉस जो भी जीतेगा उसी हिसाब से आप बनाइएगा, क्योंकि यहाँ पर टॉस का बहुत ही महत्व है। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात कि Telegram Channel पर जो लोग भी ज्वाइन नहीं किए हैं ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर मैं आपको फाइनल टीम देता हूँ दोस्तों टॉस के बाद, वो भी बिल्कुल फ्री में।
और वहाँ पर स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों टीम कॉम्बिनेशन मिलेगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम। तो ग्रैंड लीग में मैं सिंपली जॉस बटलर को बनाऊंगा क्योंकि इनको बहुत ही लोग इग्नोर कर रहे हैं और वाइस कैप्टन मेरे केन विलियमसन रहेंगे ग्रैंड लीग की टीम में। यहाँ से मैंने संजू सैमसन को ड्रॉप किया है क्योंकि थोड़ा सा रिस्क मैं ले रहा हूँ ग्रैंड लीग की टीम में। जॉनी बेयरस्टो मैंने लिया है तो यहाँ से मैंने मनीष पांडे को भी ड्रॉप किया है। तो मैंने यहाँ से मनीष पांडे और राजस्थान की तरफ से संजू सैमसन दोनों टीम्स की तरफ से एक एक प्लेयर को मैंने ड्रॉप किया थोड़ी क्रेडिट मेंटेन करने के लिए। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो मैंने सिद्धार्थ कौल को लिया है इस टीम में, मुस्तफिजुर रहमान और राशिद खान को लिया है और ऑलराउंडर सेक्शन में वही दोनों के दोनों ऑलराउंडर को लिया है। मैंने डेविड मिलर को भी यहाँ से बैटिंग सेक्शन से लिया था। ये मेरी ग्रैंड लीग की टीम है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब, और जो मैं ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन वाले वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसे भी जरूर देखिएगा, उससे भी आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाली है। और Telegram Channel पर दोस्तों जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए।